कलर्स टेलिवीजिन की मूस एंटेटिनिंग शो शक्ति हसित्व के असास की में चल रहा है काफी हाय वोल्टेज ड्रामा जी हां चाहाने वाल एपिसोड में आप सब देखें काफी इंट्रेसिंग ट्विस्ट रॉटर्ण्स तो वहीं जा करन स्टोरी लाइन के अनुसार हर्म सौमय की फोच कर रहा है जी हां जहां हर्मन किशनलाल को पकड़ लेता है और वहीं जिसने पहले हरक सिंग पर गोली चलाई थी तो वहीं जहां हर्मन अब किशनलाल को मारता है ताकि वह असली मास्टर माइंड के नाम को जान सके तो वहीं जहां भी चीज हरक सिंग को काफी बेचन कर देती है जहां प्रीतों भी हरक सिंग और बागी परिवार के सदस्टों को कमरे में ताला लगा देती है ताकि हर्मन शांदीपूर्वा किशनलाल से पूछताच कर सके तो वहीं अब शौकिंग ली किशनलाल सौमय के पिता पर पॉइंट आउट करता है और वहीं वो सिच्वेशन हर्मन के लिए और भी जादा कॉम्प्लिकेटेट हो गई है तो क्या अब हर्मन अपनी सौमय को धून पाएगा या नहीं यह जाननावा कई काफी दिल्चस्प होगा तो अपने पसंदाशों के ऐसे ही इंट्रसिंग लेटेस अपडेट जानते रहने के लिए ह हमारे साथ बने रहे हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें कल इस टेलिवीजिन की मूस एंटेटिनिंग शो शक्ति हसीद्व के एसास की में चल रहा है काफी हावोल्टेज ड्रामा जी हां चाहाने वाल एपिसोड में आप सब देखें काफी इंट्रसिंग ट्विस्ट तो वहीं जहां करें स्टोडी लाइन के अनुसार हर्मन सौम्या की फोज कर रहा है चीहां जहां हर्मन किशनलाल को पकड़ लेता है और वहीं जिसने पहले हरक सिंग पर गोली चलाई थी तो वहीं जहां हर्मन अब किशनलाल को मारता है ताकि वह असली मास्टर माइंड के को जान सके तो वहीं जहां भी चीज अरक सिंग को काफी बेचान कर देती है जहां प्रिटों भी और भाकी परिवार के सदस्टेव को कमरे में ताला लगा देती है ताकि हर्मन शांदीपूर्व किशनलाल से पूश्टाच कर सके तो वहीं अब शौकिंग ली किशनलाल सौमय के पिता पर पॉइंट आउट करता है और वहीं वो इसे ये बताता है कि उसी ने हर्मन को शूर्ट करने के लिए कहा था तो वहीं जहाँ अब शौकिंग अपनी जीत की खुशिया मनाता है जबकि अब किशनलाल ने काफी स्मार्ट ली सौमय के पिता को इस ट्रैप में फसा दिया है तो वहीं जहाँ आब आगे सिच्वेशन हर्मन के लिए और भी जादा कॉम्प्लिकेटेड हो गई है तो क्या भर्मन अपनी सौमय को धून पाएगा या नहीं यह जान ना वहाँ कहीं काफी दिल्चस्प होगा तो अपने पसंदाश्यों के ऐसे ही इंट्रस्टिंग लेटेस अपडेट जानते रहने के लिए हमारे साथ बने रही है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रू करें